नमस्कार खबर समय जगत में आपका स्वागत है मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर भोपाल पूरे देश में महामारी जैसी बीमारी कॉरोना वाइरस ने अपने पैर पसार रखे हैं इससे पूरा देश भैभीत है इसी को लेकर संयुट संगर्स मोर्चा के अध्यक्ष समसुल हसन बल्ली ने कहा कि यह ला इलाज बीमारी है अभी तक इस बीमारी का इलाज नही ही मिल पाया है और माने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा लोगों से अपील की जा रही है कि घरों से ना निकलें 31 तारीक तक लॉकडाउन के आदेश दिये गए हैं इस आदेश का सभी पालन करें घरों में रहें वहीं उन्होंने कहा कि जो सडकों पर फुटपात पर और देहाडी मजदूर हैं उन्हें भी अब अपने घरों से निकाल कर खाना दें वे भी हमारे समाज का एक हिस्सा हैं वहीं उन्होंने कहा कि सयुक्त संगर्स मोर्चा अब गरीबों को रोज 31 तारीक तक खाना बाटेगा वहीं उन्होंने आवाम से गुजारिस की है कि जब तक यह बीमारी खत्म नहीं हो जाती तब तक अपने घरों से बाहर ना निकलें जो बहुत तेजी से हाथ लगाने से छूने से चीखने से बात करने से जो वाइरस पहलता है उस बीमारी से बचने का तरीका है कि मास्क लगाए सेनिटाइजर करें और घर से निकलने में परेज करें और तमाम हमारे शहर का भी एवान है जो लोग मस्जिद से दूरी है तो तो घर में ही नमाज अदा करें मस्जिद में अजान जरूर हो नमाज के लिए ताकीद किया गरों से ना निकले बड़ी बड़ी बड़ा फेसला शेरकाजी वापाल का उन्हें तवाम मत्प्रदेश के लोगों से कवंगे वो भी एत्यात करें यह तो रही बात जो लोगों घर करनी है शीरी शीराजी से मैं गजारिश करता हूं कि जो फुटपातों पर जो सो रहे हैं जिनके घरों में खाने नहीं बन रहे हैं जो जिनका रोज कमाना रोज खाना था और जो घरीब तपका मरूब मजदूर तपका था जो बहार से आए हुआ हुआ है उनके लिए सोने तो जरूर नहीं दूबा भूका जरूर उठाओं तो क्या आप ऐसे लोगों की मदद के लिए बिलकुल मैं हम लोग सर्जी मश्वरा कर रहा है एक दो जिन में हम लोग खाना बाटना घंसे चाह शुरू करेंगे हम लोग मेरे तमाम सातियों से बोबाल के नोजवानों जो समाजिक सब्सक्राइब करता है उनसे बुजारिश करूंगा सब अगर 55-88 kg अगर खाना बढ़ बाकर घरीबों में अस्पदालों में लेकर जाते हैं और देरों में जाते हैं घरीबों के लिए तो बहुत खुशी की बात होगी आप से सभी से आज़ोड कर मुगेदन है क्याविला में सोर ध्यान दे और गरीबों को अध्यान के लिए सरकार भी आ गया है मुखमत्री जी भी आ गया है समाजिक संगेधन भी आ गया है और शेहर के तवाम मेता है उनको भी आगया आना चाहिए ऐसे में जो की इतना बड़ा कर्फियू लगा हुए सारी चीजे चल मुखमत्री जी ले नाम के ऐसे अतीती शिक्षा विद्वान और जिनके पीछे जिनके सामने बेट क्या हम लोग शिक्षा धिरन करते हैं शिक्षा हसल की हमारे अतीती हमारे विद्वान अगर सड़कों पर आकर इसलिए सो दिन से संगर्ज कर रहा है बड़ी दुखत लटन मुखमत्री से यह मांग करता हूं कि अबिलम उनकी मांगों का निराकरण करें जिससे की वह अपने घर जा सके घर समाल सके चूंकि उनके घरों में भी खाने के दूद के खाने के लाले पड़े हुए वह भी आज इस हाला तो में नहीं है कि अपने घर परिवार को चला सके मुखमत्री से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए खबर समय जगत झाल झाल